गुरूर ब्रह्म्हा, गुरूर विष्णो, गुरूर देवो महेश्वरा, गुरू साक्षात परब्रह्म्हा, पस्मई श्री गुरवे नमा मैं जादुगर मड़तु राजीव, मैरा चैनल टोट ओफ मैजिक में आप सब का हादिक स्वाज़त करता हूँ आज एक जादु लेकर के आया हूँ मैं, पहले मैं उस जादु दिखाएंगा आपको, उसके बाद उसका रहासित आपको बताओंगा, चलिए दोस्तों जादु की तरफ करऊशना चाहद दोस्तों जादाद का बराद को बाद में आपको, मैं आपको अवणा ढ Clayton झाल झाल दोस्तों अब मैं इस जादू की रहस्य की और चल रहा हूँ उससे पहले गर आपको ये वीडियो अच्छा लगे ये जादू अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कब दीजिएगा और बास में बनते हिकन को वी दबा दीजिएगा ताकि आपी मैं अपनोर करने वाला एक जाद से जादा जादू और उसके रहस्यू का खुलासा करने वाला वीडियो उसके नोटिफिकेशन्स समय समय पर वह सबसे पहले आपको मिलता रहे तो इस जादू करिये दोस्तों पहले से अमने कुछ सेटिंग्स करना पड़ेगा इसमें से एक डिकल शोप से एक सिरंज ले दीजिए और एक अंदा लेना इस तरह वो सिरंज से यहां पर एक चोटा सा सुराक डाल दीजिए और इसके अंदर वाला पूरा माल बाहर निगल दीजिए जब पूरा माल बाहर निगल जाता है इस अंदक का खोक्रे को विनीगर के अंदर डाल कर रखना है कम से कम दस बारा गंदा जब दस बारा गंदा के बाद आप इसको देखेंगे तो आपको पता लएगा कि ये उपर वाला जो हार्ड छिलका है वो बिल्कुल नरम होगा बहुत सावधरनी से उस उपर वाला जो हार्ड छिलका है जो विनीगर मन डालने के वज़े से नरम हुआ है उसको अराम से निगल दीजिए और उसके जस्त नीचे जो एक और कवर हो जब भी आपको प्रदर्शन करना है उससे कुछ दिर पहले इसको पानी के अंदर डाल कर डुगा करके चितरे गीला कर दीजे और उसको निचोड दीजे निचोड करके एक जगे रख दीजे कुछ दिर में वो सुख जाएगा और पूरा सुखनाने चाहिए एक ऐसे कंडिशन आएगा जब उसको हाथ में लेकर के आप इस तरह से हिराएंगे तो वो एक अंडर का शेप में आ जाएगा उस टैंबर जैसे यह है इसको लेकर के ऐसा एक फूल के अंदर एसा रख देना है और शो करते समय आप पहले फूल दिखाना है सफेज रंग का एक फूल इस तरह से दिखा देना है कि उपर से एक इस तरह से तोल रहा है आप ऐसे एक्टिंग कीजिए और ये अंडर का जो छिलका चुपाए अबाए है उसको ले दीजिए उसको एक ट्रांस्टर्ण बर्तन में डॉल दीजिए उससे पहले आपको क्या करना है एक असली अंड़ा जो असली अंड़ा है उसको अपने हतेली के अंदर तैने हाथ के हतेली के अंदर पामीं कर देना है और उसके बाद ये बर्तन लेना है और इसको इस तरह से हिला देना है इसे उपर नीचे जैसे आप खिलाएंगे तो वो जो छिलका है अंदर का वो थोड़ी देर में ही श्रीप बदलना शुरू कर देगा आपक अंड़ का श्रीप में आ जाए और ये जो बबतन है इसके बाहर से इससे देखने से इसा लगेगा कि ये असल में एक अंड़ा है जब वो शेप आ जाता है तो आपको क्या करना है इसको लेकर के दैने हाप में इस तरह डाल देना है और डालते ही इसको निचोड़ जाना है ये और दूसरे अंड़ा बाहर कर देना है अब किया है यह असली अंडा है आपके आप में लेकिन जो अंडा उचिलके से हवा बरकर के बने जाता है इसमें वो यहां बर ने अंगुलियों के पीच में है अब इसके उपर ऊसके इसको तोड़ नाल दीजे दिखा दीजे ताकि बोदिन को पता लेगे यह असली अंडा है अब उसकर जो चिलका वजएगा उसके इसके इन डाल दीजिए उसके सांगश यह शूपर इसां जुकर है झाल झाल